हेलो, अच्छा ठीक है, आज जॉइंट्स की बात करते हैं कि joints in rigid pavements. Okay, तो Rigid pavements में दो तरीके के जॉइंट्स प्रोवाइड करते हैं हम। एक तो है ट्रांसवर्स जॉइंट। जैसे मान लो आपकी ये कोई स्लेब है, स्लेब के अंदर अंदर हम अगर लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में जॉइंट्स प्रोवाइड करेंगे तो उसको हम बोलेंगे longitudinal joints, ठीक है। और अगर हम ट्रांसवर्स डायरेक्शन में जॉइंट प्रोवाइड करेंगे तो उसको बोलेंगे transverse joints, ठीक है। अब transverse joints जो प्रोवाइड करते हैं हम वो दो कारण से प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। उनको दो तरीके से प्रोवाइड करते, दो रीज़न दो होते हैं उनको प्रोवाइड करने के। पहला तो एक्सपेंशन के लिए और दूसरा है कॉन्ट्रैक्शन के लिए, ठीक है। तो एक्सपेंशन के लिए जो जॉइंट प्रोवाइड करेंगे हम उसको बोलेंगे एक्सपेंशन जॉइंट, और कॉन्ट्रैक्शन के लिए प्रोवाइड करेंगे उनको बोलेंगे कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट्स। देखो आपकी ये स्लेब है, ठीक है। अब इस स्लेब के अंदर एक स्लेब ये है, उसके बाद में आपकी यहाँ से दूसरी स्लेब स्टार्ट होगी, ठीक है। इस तरीके से स्लेब बनी हुई होती है, इस तरीके से इस साइड निकल जाएगी और इस तरीके से इस साइड निकल जाएगी, ठीक है। इसके बीच में हम ये लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट इस तरीके से प्रोवाइड करते हैं, इसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट्स, ठीक है। और इसके अंदर यहाँ पर इस तरीके से ट्रांसवर्स डायरेक्शन में जो जॉइंट्स प्रोवाइड करते हैं उनको बोलते हैं transverse joints. तो एक स्लेब के अंदर जो भी जॉइंट प्रोवाइड करेंगे वो कौन से जॉइंट्स होते हैं, वो होते हैं कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट्स, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और जो यहाँ पर ये जॉइंट होता है, ठीक है, ये जो एक स्लेब से दूसरे स्लेब के बीच वाला जॉइंट होता है उसको बोलते हैं हम एक्सपेंशन जॉइंट, ठीक है। अभी आगे पता लग जाएगा। दूसरा होता है longitudinal joints. Longitudinal joints कौन से होते हैं, जो लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अब ये डायग्राम के भी एक डायग्राम देखा, उससे ये क्या है, टॉप व्यू दिखा रखा है स्लेब का, ठीक है। ये आपका पेवमेंट बना हुआ है इस तरीके से, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक आपका ये एक पेवमेंट, एक स्लेब बनी हुई है, ठीक है। यहाँ से आकर के ये आपकी अगली स्लेब स्टार्ट हो गई, ठीक है। यहाँ पे जाके ख़त्म होकर आगे कहीं चले जाएगी इस तरीके से, और यहाँ पर ये इस तरीके से ये अगली स्लेब बनी हुई है, ठीक है। तो एक स्लेब के अंदर जो भी ट्रांसवर्स डायरेक्शन में हम जॉइंट प्रोवाइड करते हैं उनको हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट या फिर compaction joint, CJ contraction joints, ठीक है। और जो एक स्लेब खत्म होने के बाद दूसरी स्लेब स्टार्ट होती है उसके बीच में भी जॉइंट प्रोवाइड होगा, ठीक है। वो भी ट्रांसवर्स होता है, लेकिन वो किस काम आता है, वो एक्सपेंशन के कारण, एक्सपेंशन जो होता है स्लेब के अंदर उसको मैनेज करने के काम आता है, ठीक है। इसलिए उसको बोलते हैं एक्सपेंशन जॉइंट। तो इसको बोलेंगे एक्सपेंशन जॉइंट और इन जॉइंट्स को क्या बोलेंगे, कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट, ठीक है। अब एक बात और है कि हम जो एक्सपेंशन जॉइंट होता है वहाँ पर हम यहाँ पर कुछ बार्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। उनको हम बोलते हैं डोवेल बार्स, ठीक है। वो डोवेल बार्स क्यों प्रोवाइड, अभी आप सुन लो कि वहाँ पर याद रखो कि डोवेल बार प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। क्यों प्रोवाइड करते हैं, कैसे प्रोवाइड करते हैं, ये भी आगे बताऊँगा, ठीक है। और जो लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में जो भी जॉइंट प्रोवाइड करते हैं हम इस तरीके से, इस तरीके से लॉन्गिट्यूडनल टाइम जो भी जॉइंट प्रोवाइड करेंगे उसको हम बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट, ठीक है। अब इस जॉइंट के अंदर भी यहाँ पर कुछ बार्स प्रोवाइड करते हैं इस तरीके से, ठीक है, उनको हम बोलते हैं टाई बार्स, ठीक है। अभी टाई बार्स हम क्यों प्रोवाइड करते हैं, कैसे प्रोवाइड करते हैं, ये भी अभी आगे बताऊँगा, अभी आप सिर्फ नाम याद रखो, ठीक है। अब देखो ये एक्सपेंशन जॉइंट है, इनको एक्सपेंशन जॉइंट हम क्यों बोलते हैं, वो इसलिए बोलते हैं कि जब भी टेम्परेचर आपका बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा तो इस स्लैब के अंदर आपका एक्सपेंशन होगा, ठीक है। तो जो स्लैब के अंदर एक्सपेंशन होगा तो इस साइड से मान लो यहाँ से ये स्लैब इस तरह एक्सपेंड हो रही है, यहाँ से इस तरीके से एक्सपेंड हो रही है इस साइड, ठीक है। तो ये बीच में जॉइंट प्रोवाइड करते हैं, वो इस एक्सपेंशन को मैनेज करता है, उस एक्सपेंशन है ना तो इसके अंदर समा जाता है मतलब, ठीक है, इसलिए उनको एक्सपेंशन जॉइंट बोलते हैं। और अगर विंटर सीजन हो, आपका टेम्परेचर बहुत ही कम है, तो क्या होगा कि ये जो स्लैब है उसके अंदर आपका कॉन्ट्रेक्शन होगा, तो कॉन्ट्रेक्शन होगा तो यहाँ से स्लैब इस तरीके से अंदर जाने की कोशिश करेगी, ठीक है, इस तरीके से अंदर जाने की कोशिश करेगी। तो ये जॉइंट क्या करते हैं कि इसको अलाउ करते हैं, कॉन्ट्रेक्शन को अलाउ कर देते हैं, इसलिए उनको बोलते हैं कॉन्ट्रेक्शन जॉइंट, ठीक है। अब पहले हम बात करते हैं एक्सपेंशन जॉइंट की, ठीक है। यहाँ पर डोएल बार और ये टाई बार प्रोवाइड करते हैं, ये अभी डिटेल में आगे बता दूंगा क्या है, अभी आप सिर्फ नाम याद रखो क्या क्या है, ठीक है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं एक्सपेंशन जॉइंट, ठीक है। डेफिनेशन देखो क्या बोल रहा है, डेफिनेशन पढ़ो क्या बोल रहा है, expansion joints are provided in a transverse direction, transverse direction provide करते हैं to allow expansion of slab in longitudinal direction, ठीक है। वही ये डेफिनेशन जो मैंने समझाया वही डेफिनेशन में बता रखा है, ठीक है। अब IRC क्या रिकमेंड करता है, IRC क्या बोलता है, IRC बोलता है कि आप जो भी एक्सपेंशन जॉइंट प्रोवाइड करोगे, तो जैसे मान लो आपने ये स्लेब आपकी यहाँ है, ये स्लेब एक है और ये आपकी दूसरी स्लेब है, इसके अंदर आपने जो भी ये प्रोवाइड करोगे एक्सपेंशन जॉइंट, ये एक्सपेंशन जॉइंट आप इतना प्रोवाइड करो, ठीक है। IRC बोलता है ऐसे आप एक्सपेंशन जॉइंट इतना प्रोवाइड करो कि इन स्लेब्स के अंदर आपका 100% एक्सपेंशन हो जाए, उसके बाद में भी आप जितना प्रोवाइड करोगे उसके अंदर जॉइंट में स्पेसिंग प्रोवाइड करोगे क्योंकि उसकी 50% बाकी रह जाए फिर भी। मतलब मान लो कि आप यहाँ पर 4 mm 4 सेंटीमीटर की स्पेसिंग प्रोवाइड कर दिए बीच में यहाँ पर, ठीक है। तो क्या हुआ, जब आपकी टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा हुआ तो आपका ये एक्सपेंड किया, इस साइड एक्सपेंड करी ये स्लेब और ये स्लेब इस साइड एक्सपेंड किया, तो इन दोनों स्लेब्स के अंदर 100% एक्सपेंशन हो गया, ठीक है। तो यहाँ से ये क्या करेगी कि 1 सेंटीमीटर यहाँ कवर कर लेगी ये, ठीक है, 1 सेंटीमीटर यहाँ कवर कर लेगी और 1 सेंटीमीटर यहाँ कवर कर लेगी। तो एक एक सेंटीमीटर कवर करने के बाद में 2 सेंटीमीटर कवर हो गया टोटल, ठीक है, इसको इसको मिला के, तो उसके बाद में 2 सेंटीमीटर बच गया। तो यही IRC बोलता है कि आपका फुल एक्सपेंशन होने के बाद में भी 50% स्पेसिंग बाकी रह जाए। देखो पढ़ो क्या बोल रहा है, डेफिनेशन को पढ़ो। Gap of expansion joint should be designed such that even after full expansion of pavement 50% of gap should be maintained. देखो डायग्राम से भी क्लियर हो रहा होगा आपका, या आपकी कोई भी स्लैब है इस तरीके से, ठीक है। जब यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ा, ये आपकी स्लेब है यहाँ पर, ये इस तरीके से, ठीक है। जब आपका टेम्परेचर बढ़ा, ठीक है, टेम्परेचर इंक्रीज हुआ आपका, डेल आपने प्रोवाइड करी स्पेसिंग, ठीक है, तो डेल बाई 4 यहाँ से कवर हो गई और डेल बाई 4 इस साइड से कवर हो गई, ऐसे ही डेल बाई 4 इस साइड से कवर हो गई, डेल बाई 4 इस साइड से कवर हो गई, तो टोटल और एक्सपेंशन कितना हो गया आपका, del by 4 plus del by 4 del by 2 total expansion हो गया। आपने डेल प्रोवाइड करी थी, डेल बाई 2 एक्सपेंशन हो गया, तो डेल बाई 2 आपकी रह गई, बाकी रह गई डेल बाई 2, तो आपका जो भी IRC बोलता है वो फुलफिल हो गई कंडीशन, ठीक है, ठीक है। तो अब इसको सोल्यूशन करने के लिए क्या है कि आपने जो भी डेल बाई 2 एक्सपेंशन हुआ आपका, वो किसके कारण, टेम्परेचर के कारण एक्सपेंशन हुआ, तो टेम्परेचर का कारण एक्सपेंशन हुआ, तो एक्सपेंशन कितना होता है उसमें टेम्परेचर के कारण L alpha T, L is the length of the slab, alpha thermal coefficient and T is change of temperature. तो जब ये रिलेशन से क्या आपका आया, L is equals to del upon 2 alpha T, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, ठीक है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, स्पेसिंग बिटवीन expansion जॉइंट। ये आपकी स्लेब है और ये आपकी स्लेब है, ठीक है, यहाँ से आपकी ये स्लेब हो गई और यहाँ से एक स्लेब हो गई, तो इस जॉइंट के और इस जॉइंट के बीच में ये आपको कितना प्रोवाइड करना है, एल, मतलब स्पेसिंग कितनी, तो ये वो ये बोल रहा है स्पेसिंग बिटवीन expansion जॉइंट, तो कितना होना चाहिए, L is equals to del जितना आप प्रोवाइड करोगे अपॉन 2 अल्फा टी। डेल क्या है आपका gap of the expansion joint, alpha thermal coefficient of expansion और टी क्या है चेंज इन टेम्परेचर, ठीक है। अब IRC कुछ बातें बोल रहा है, आपको वो याद रखनी है। क्या क्या बोल रहा है IRC कि आप इसके अंदर जो भी, अब देखो जो आप एक्सपेंशन जॉइंट प्रोवाइड करोगे उसको आप खाली नहीं छोड़ सकते, उसमें कुछ ना कुछ मटेरियल आपको भरना पड़ता है। अगर आप कुछ मटेरियल भरोगे नहीं तो उसमें क्या है कि व्हीकल आएगा तो आपका जो कॉर्नर है वो क्या है टूट जाएगा, वहाँ से ब्रेक हो जाएगा। तो उससे बचने के लिए उसमें कुछ मटेरियल भर देते हैं, उसको हम बोलते हैं फिलर मटेरियल। और जो भी आप उसके अंदर फिलर मटेरियल भरोगे उसका कंप्रेसिबिलिटी 50% होनी चाहिए, ठीक है। ये पॉइंट यही बोल रहा है, उसकी 50% कंप्रेसिबिलिटी होनी चाहिए। और वो एग्जांपल के लिए जैसे फाइबर बोर्ड हो गया, कॉर्क हो गया, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या बोल रहा है कि आप जो भी गैप प्रोवाइड करोगे बीच में, डेल गैप प्रोवाइड करोगे, वो आपका 2.5 सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। या आपको याद है 2.5 सेंटीमीटर से आप ज़्यादा प्रोवाइड नहीं कर सकते वो गैप, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या बोल रहा है कि एक स्लैब की जो जितनी मैक्सिमम स्पेसिंग है एक स्लैब की, वो आपकी 140 मीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। 140 मीटर से आपकी कमी होनी चाहिए। IRC की ये चीज़ें आपको फुलफिल करके ही पेवमेंट को डिजाइन करना होता है, ठीक है। अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन कर लो। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बताते हैं 40 क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि width of the expansion joint is 2 centimetre, आपकी विड्थ 2 सेंटीमीटर दे रखा है, and temperature at the time of construction is 20 degree centigrade. जब आपका कंस्ट्रक्शन चल रहा है, जब आपका टेम्परेचर कितना है 20 degree centigrade, then find out the spacing between the expansion joint. आपको एल फाइंड आउट करनी है, ठीक है। और जब जॉइंट फॉर मैक्सिमम टेम्परेचर, और मैक्सिमम टेम्परेचर कितना दे रखा है 40 डिग्री सेंटीग्रेड, 45 डिग्री सेंटीग्रेड, और आपको अल्फा लेना है 12 into 10⁻⁶ पर डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। आपको वैल्यूज दे रखी है इसके अंदर।
ठीक है। डेल की वैल्यू दे रखी है। टेम्परेचर क्या हो जाएगा आपका, टेम्परेचर हो जाएगा 45 - 20 डिग्री सेंटीग्रेड, क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंस होता है वो टी, तो इनका डिफरेंस टी हो गया। अल्फा आपको दे रखा है, सिंपल फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है। देखो डेल दे रखा है, टी दे रखा है, अल्फा दे रखा है, एल इसके फॉर्मूले में पुट कर देना आप वैल्यू, तो सिंपल कैलकुलेशन है 33.33 मीटर आ गया, ठीक है। अब IRC क्या बोलता है कि आपकी length of spacing between expansion joint 140 metre से कम ही होनी चाहिए। तो देखो ये 140 मीटर से कम है, लेस देन 140 सेंटीमीटर, इसका मतलब आपने जो भी पेवमेंट डिजाइन किया वो आपका सेफ है, सही है, ठीक है। अब मैंने बताया था डोएल बार, इसके अंदर हम डोएल बार प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो डोएल बार का अरेंजमेंट, पहली बात तो आप ये देखो कि डोएल बार प्रोवाइड क्यों करते हैं, पर्पज़ क्या है डोएल बार प्रोवाइड करने का, इसलिए प्रोवाइड करते हैं। देखो पहला पॉइंट देखो, to transfer the wheel load from one slab to another slab. देखो अगर आपकी ये कोई भी स्लैब है, ठीक है, इस तरह के ये स्लैब है, ये आपको साइड भी दिखा रखा है, ठीक है। तो यहाँ से कोई ये आपको dowel bar without dowel bar, इसमें आप डोएल बार प्रोवाइड नहीं कर रखे हो, ठीक है। तो यहाँ से आपका कोई व्हील आया, ठीक है, यहाँ से व्हीकल आया, यहाँ पर व्हील आया आपका, तो ये यहाँ से इस तरीके से ये डेविएट हो जाएगा यहाँ से आपकी स्लैब इस साइड से, ठीक है। तो इस साइड और इस साइड स्लैब आपकी स्ट्रेट रहेगी बिल्कुल। तो यहाँ से ये व्हील यहाँ से यहाँ चढ़ेगा तो यहाँ पर एक सडन जर्क लगेगा डेल का, क्योंकि इसमें डेल डिफ्लेक्शन हो जाएगा, तो यहाँ पर डेल का एक सडन जर्क लगेगा उसको, ठीक है। इसलिए हम वो प्रोवाइड नहीं करते हैं, डोएल बार प्रोवाइड करना पड़ता है, ठीक है, इसलिए हम इसको रिकमेंड नहीं करते हैं। और विद डोएल बार देखो आप, जब डोएल बार हमने प्रोवाइड कर रखी है तो आपकी ये कोई स्लैब है आपकी साइड और आपकी ये स्लैब इस साइड है और यहाँ पर आपने डोएल बार प्रोवाइड कर रखी है, ठीक है। तो होगा क्या, यहाँ पर अब आपका व्हील आएगा तो ये इस तरीके से यहाँ पर ये इस तरीके से डेविएट हो जाएगा। तो डोएल बार क्या करेगी आपकी इस साइड के इस स्लैब को भी कुछ थोड़ा सा डेविएट कर लेगी ऐसे खुद की साइड, ठीक है। लेकिन आपको ये याद रखना है कि इसमें जितना डेविएशन इसमें होगा डेल, वो डेल इस वाले डेल से हमेशा ज़्यादा होगा, ठीक है। ये थोड़ा ज़्यादा होगा और ये थोड़ा कम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये डिफरेंस आएगा, दोनों का डिफरेंस कम हो जाएगा, तो यहाँ से इसमें सडन जर्क बहुत ही कम लगेगा या फिर लगेगा ही नहीं, इसलिए हम डोएल बार प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। ये पर्पज़ आपका। दूसरी बात क्या बोल रहा है, और इसका डिफ्लेक्शन डिफरेंसेस कम करने के लिए, देखिए यहाँ पर डेल है और यहाँ पर देखो डिफरेंस डेल 1 माइनस डेल 2 जाएगा। अब कुछ अरेंजमेंट देख लो, इसका अरेंजमेंट कैसे होता है, ठीक है। डोएल बार प्रोवाइड करते हैं तो किस तरीके से प्रोवाइड करते हैं, देखो ये आपका इस साइड, ये भी साइड भी दिखा रखा है, ठीक है। ये आपका इस साइड ये स्लैब हो गई और इस साइड ये स्लैब हो गई और आपके बीच में ये डोएल बार प्रोवाइड कर रखी है, ठीक है। तो एक साइड क्या करते हैं, इसको कंक्रीट से बाउंड कर, कंक्रीट में फ्री छोड़ देते हैं, ठीक है। कंक्रीट देखो यहाँ पर dowel bar bounded with concrete, यहाँ पर कंक्रीट रहता है और कंक्रीट के अंदर ही इसको फिट रहने देते हैं, ठीक है। यहाँ इस साइड हम कुछ नहीं करते हैं, ठीक है। इसके बीच में यहाँ पर जॉइंट के बीच में फिलर मटेरियल भर देते हैं, मैंने बताया था अभी, उसको बोलते हैं फिलर मटेरियल, जैसे फाइबर बोर्ड या फिर कॉर्क। और इसका ऊपर का पोर्शन हम खाली नहीं, ऊपर के पोर्शन को हम सील कर देते हैं, क्यों? क्योंकि इसके अंदर वाटर नहीं जाए या फिर कुछ और ऐसी चीज़ें नहीं जाए जो कि इसको अफेक्ट करे। तो ऊपर एक सीलर मटेरियल यूज़ करते हैं। ऊपर लगाने के लिए जो भी मटेरियल यूज़ करेंगे उसको हम बोलते हैं सीलर मटेरियल, और फिल करने के लिए जो मटेरियल यूज़ करते हैं उसको बोलते हैं फिलर मटेरियल, ठीक है। सीलर मटेरियल के लिए हम बिटुमिन, तार, इमल्सन ये चीज़ें यूज़ कर लेते हैं।
ये चीज़ यूज कर लेते हैं, ठीक है। अब बात आती है इस साइड की, इस वाले स्लेब की। इस वाले स्लेब में क्या करते हैं, इस डोएल बार को एक केप से, स्टील केप से बाउंड कर देते हैं, ठीक है, मेटल केप से बाउंड कर देते हैं, ठीक है। डोएल बार अनबाउंड है, और जो डोएल बार होती है वो अनबाउंडेड रहती है। ये इसलिए करते क्यों है, क्योंकि जब यहाँ पर कोई व्हील आएगा तो यहाँ क्या है, एक साइड से तो खुला रहेगा ये बार और एक साइड से फिक्स रहेगी। तो जब कोई बार आएगा तो यहाँ से ये डिफ्लेक्शन होगा, तो ये बार क्या ईजिली क्या है यहाँ से है ना जो मतलब हिलती रहेगी थोड़ी थोड़ी। ये यहाँ पर कुछ, यहाँ पर सडन, यहाँ पर कुछ ब्रेक नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर या तो कॉन्क्रीट का ब्रेक भी नहीं होगा। यहाँ पर एक साइड खुली छोड़ते हैं, एक साइड इसको बाउंड कर देते हैं, ठीक है। कि इसमें जब भी कोई व्हील आएगा इसके ऊपर तो ये मैनेज होती रहेगी, धीरे धीरे हिलती रहेगी, मैनेज होती रहेगी, ठीक, इसलिए प्रोवाइड करते हैं। समझ गए क्या कहना चाह रहा हूँ, इसको देखो समझ आ जाएगा, ठीक है। वैसे मैंने पूरा समझा दिया। एक नोट आप याद रखो इसके अंदर कि इन दिनों में हम अनबाउंडेड के लिए अनबाउंड नहीं करते, इसलिए हमको PVC pipe use कर रहे हैं, ठीक है। ये एक नोट है, इसको आप याद रख लेना। एक्सपेंशन जॉइंट कंप्लीट हुआ, बात आती है कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट की। कॉन्ट्रैक्शन जॉइंट भी लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं। देखो contraction joints are provided in transverse direction में प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। Transverse direction to allow contraction on slab due to decrease in temperature. अब देखो मान लो ये आपकी स्लेब है, ये स्लेब किसकी बात कर रहे हैं, जैसे आपकी ये स्लेब है इस साइड, ये यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट है, यहाँ पर ये आ रही है, तो हम इस पोर्शन की बात कर रहे हैं यहाँ पर ये, ठीक है, इस वाले पोर्शन की बात कर रहे हैं, ओके। ये ठीक से ध्यान दे लो, ठीक है, इस वाले पोर्शन की बात करें, इतने से पोर्शन की, ओके। तो जब आपका टेम्परेचर कम होगा तो क्या होगा कि ये स्लेब अंदर जाने की कोशिश करेगी, ठीक है, ये स्लेब इस साइड से अंदर जाने की कोशिश करेगी, तो अंदर जाएगी स्लेब, तो क्या है मिड के अंदर इसका एक टेंजाइल फोर्स लगेगा, ठीक है, टेंजाइल फोर्स लगेगा बाहर की साइड, जो इसको कॉन्ट्रैक्शन को मैनेज करेगा, ठीक है। और ये मैंने फ्रिक्शनल स्ट्रेस में भी इससे पहले जो लेक्चर था, इससे पिछले से पिछले वाला लेक्चर था, उसमें मैंने इसको समझा दिया, उसी तरीके से ये भी होगा, ठीक है। इसमें ऐसे फ्रिक्शनल स्ट्रेस लगेगा, ठीक है। तो देखो इसको कैसे करोगे कि frictional force generated half of the slab, तो कैसे होगा, frictional force multiplied by unit weight multiplied by इसका वॉल्यूम L/2, ये आधे के लिए करेगा, ठीक है, आधे के लिए, यहाँ आधे के लिए, तो वॉल्यूम क्या होगा L/2 into B into H is equals to resisting force by concrete. Concrete के द्वारा रेजिस्टिंग फोर्स कितना लगेगा, शियर फोर्स, ये shear force SF shear force multiplied by area, area क्या हो गया B into H, इसका एरिया हो गया इस स्लैब इस पोर्शन का, इतने से का SF का, ठीक है। इसको सोल्व करोगे आप, ठीक है, तो ये आएगा आप। अब इसको भूल जाओ ये क्या है कैसे करवाया, इसको भूल जाओ, आप कुछ नहीं है, आपको सीधा फॉर्मूला याद रखना है, spacing between two contraction joint, ठीक है। मैंने सोचा अभी क्या बताया था, spacing between two expansion joint, उसका फॉर्मूला क्या था, L is equals to del upon 2 alpha T, 2 alpha T। ये क्या था, spacing between two expansion joint, ठीक है। और spacing between two contraction joint, उसका फॉर्मूला क्या है, ये है L is equals to 2 SF upon gamma F। SF क्या है, अभी क्वेश्चन करवा दूंगा उससे पता लग जाएगा। SF क्या है, फ्रिक्शनल स्ट्रेस है, ठीक है, गामा यूनिट वेट है, F क्या है, Coefficient of friction, coefficient friction. अब इसमें भी IRC क्या बोलता है, IRC बोलता है कि आपकी जो स्पेसिंग है ये L, वो 4.5 मीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए आपकी, ठीक है। ये आपको याद रखना है। Spacing in contraction joints should not greater than 4.5 centimetre, okay. ये आपका केस फर्स्ट हो गया, ठीक है। जब आपकी ये किसके लिए केस फर्स्ट, मतलब when PCC is used, मतलब देखो इसको समझो, ये आपका किसके लिए हो गया, ये मैंने अभी बताया जो इसके लिए मैंने बता दिया, इसके लिए जब अंदर कुछ भी प्रोवाइड नहीं है, यहाँ पर केवल आपका प्लेन सीमेंट कंक्रीट है, ये आपका केस फर्स्ट हो गया। अब केस सेकंड किसके लिए कर रहे हैं हम, यहाँ पर जाके ये यहाँ से भी एक जॉइंट्स प्रोवाइड हो रहे हैं, तो केस सेकंड हम इसके लिए कर रहे हैं, ठीक है, इसके लिए जब बीच में हम डोएल बार प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। केस फर्स्ट हमने क्लियर कर लिया इससे, अब जब डोएल बार प्रोवाइड है बीच में तो हम इसके लिए इसको कंसिडर करके कर रहे हैं, ठीक है, इस चीज़ को। तो देखो, ठीक है, वो ये किसके लिए है, PCC जब यूज करेंगे जब हम 4.5 सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए स्पेसिंग, ठीक है। अब दूसरा आता है when doel bar use, मैंने बता दिया ये कहाँ का अरेंजमेंट है, ठीक है, अभी मैंने बताया था वहाँ का अरेंजमेंट है इस तरीके से। तो ये वही है, उस तरीके से इसमें होगा। तो इसमें क्या करेगा कि ये तो frictional force generated by half of the slab, ये तो उतना ही जनरेट होगा, लेकिन क्या है इसमें जो रजिस्टिंग फोर्स लगेगा वो कंक्रीट के कारण नहीं लगेगा, वो रजिस्ट कौन करेगा इसमें, ये जो डोएल बार्स है वो रजिस्ट करेगी, और वो कितना होता है, stress into area. Sigma ST क्या है, stress in tensile stress in steel, और AST क्या है, एरिया ऑफ the steel. जब इसको आप सोल्व करोगे, एल की वैल्यू निकालोगे, एल की वैल्यू बाकी सब वैल्यू को एक साइड भेज देना, ठीक है। तो यहाँ से क्या आएगा, L is equals to 2 sigma ST dot AST upon gamma F B H, ठीक है। ये भी expansion spacing between contraction joint है, किसके लिए, when dowel bar is use, जब डोएल बार यूज करते हैं, ठीक है। ये फॉर्मूला भी आपको याद रखना है, ये मैंने बता दिया क्या होते हैं। अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन है वो कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, design the spacing between two contraction joints if maximum tensile stress of concrete is 0.8 kg per metre square and coefficient of friction is 1.5, ठीक है। अब देखो कंक्रीट की बात हो रही है, इसका मतलब आपका ये इसमें डोएल बार की बात नहीं कर रहा, PCC की बात कर रहा है, तो इसमें आप ये फॉर्मूला यूज करोगे 2SF upon gamma F, ठीक है। 2 आपके पास है 0.8 डिवाइडेड बाई 0.8 ये रहा, यहाँ से आप उठा के वैल्यू रख दोगे, डिवाइडेड बाई गामा की वैल्यू आपको इसमें देने रखा है, क्वेश्चन में गलती हो गई, गामा की वैल्यू आप लिख लो, गामा की वैल्यू दे रखी है क्वेश्चन में 2400 kg पर मीटर क्यूब में दे रखी है, ओके 24, तो ये आपके पास यहाँ लिख दोगे, 1.5 आपको दे रखा है। तो अब ये 10 to the power 4 कैसे आया, आप वैल्यू चेंज करोगे ना ऊपर की, देखो ये किस में दे रखी है, ये आपको दे रखी है kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर डिवाइडेड बाई आपको ये किस में दे रखा था, ये दे रखा है आपको 2400 क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। ये भी ये kg पर मीटर क्यूब में दे रखा है, kg से kg cancel out हो जाएगा। जब आप इसको सोल्व करोगे तो ये आएगा 10 to the power 4 metre आएगा, ठीक है, इसलिए ये 10 to the power 4 यहाँ आ गया, ठीक है, यहाँ पर। और आप जब इसको सोल्व करोगे फिर तो ये 4.44 मीटर आ जाएगा। और IRC क्या बोल रहा है, IRC बोल रहा है कि PCC के लिए जो स्पेसिंग है वो 4.5 मीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो ये 4.5 मीटर से ज़्यादा नहीं है, इसका मतलब कि आपका ये जो डिजाइन किया आपने पेवमेंट ये बिल्कुल सेफ है, सही है। अगला क्वेश्चन देखो, जब आप डोएल बार प्रोवाइड कर रखे हो, ठीक है, क्वेश्चन देखो ये रहा, calculate the spacing between contraction joints when using following data. Following data use करके आप वो निकालो, ठीक है। तो विड्थ तो दे रखा है, ठीक है, ये बी आपको दे रखा है, बी आपको दे रखा है, width of the slab 4.52 metre, thickness of the slab आपको दे रहा है 25 सेंटीमीटर, तो h is equals to 0.25 metre हो जाएगा, ठीक है। ये सेंटीमीटर देखा, मीटर में चेंज कर लेना। कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन F आपको दे रखा है 1.5, allowable tensile stress in steel 1400 kg per metre square आपको दे रखा है। ये क्या है आपका सिग्मा ST है, ठीक है। डायमीटर ऑफ बार 5 आपको दे रखा है 12 mm, and spacing between the bar, bar के अंदर जो स्पेसिंग दे रखी है वो भी आपको दे रखी है 300 mm, ठीक है, मतलब एक बार और दूसरी बार के बीच का स्पेसिंग 300 mm, ठीक है। ये वैल्यूज आपको दे रखी है, सोल्व करते हैं इसको। अच्छा एक चीज़ बताना मैं भूल गया शायद, अच्छा नहीं कुछ नहीं हुआ, ये कुछ नहीं, ठीक है। तो देखो अब ये फॉर्मूला था, उसके अंदर आपको पता लग रहा है कि बीच में डबल बार होगी जब भी आपको टेंजाइल स्ट्रेस वगैरह दे रखा है, ठीक है। तो आप सीधा आप ये फॉर्मूला यूज करोगे, मैंने फॉर्मूला बता दिया 2 sigma S T dot A S T upon gamma F B H। आपके पास 2 तो फॉर्मूले में है ही, कोई दिक्कत नहीं है। सिग्मा ST आपको दे रखा है, AST आपको नहीं दे रखा, एरिया ऑफ स्टील। तो एरिया ऑफ स्टील आप कैसे निकालोगे, एरिया ऑफ स्टील आप इस तरीके से निकालोगे, area of steel is equals to steel का एरिया कितना होगा, स्टील का एरिया क्या होगा, एरिया ऑफ the bars, जितना बार होगी, जैसे 10 बार है तो इन बार का अलग अलग area multiplied by 10। N क्या है यहाँ पर, एन क्या है, नंबर ऑफ बार्स है, और पाई बाई 4 इंटू 5 का स्क्वायर, मतलब ये बार का एरिया दे रखा है, ठीक है। तो पाई बाई 4 आपके पास है, 5 आपके पास है, ठीक है, क्वेश्चन में दे रखा है 5 आपको। बात आती है एन आपके पास नहीं है, तो एन आप कैसे निकालोगे, तो नंबर ऑफ बार्स निकालने के लिए आप क्या करोगे कि नंबर ऑफ बार निकालने के लिए क्या करोगे, आपको जितनी, अब देखो ये आपका पेवमेंट है, तो ये आप इसमें बार इस तरीके से प्रोवाइड करोगे, इसमें इस तरीके से प्रोवाइड करोगे, ठीक है। तो ये बार आप किसमें प्रोवाइड करोगे, आप विड्थ में प्रोवाइड करोगे, ठीक है, इसकी विड्थ में। तो विड्थ आप कितने दे रखी है, 4.52 मीटर दे रखी है, तो 4.52 metre width divided by spacing कितनी है बार्स के अंदर, अभी इनके बीच की स्पेसिंग कितनी है वो आपके 300 mm, 300 mm। तो ये mm में दे रखी है आप, तो 4.52 को भी mm में चेंज कर लो, तो 10 to the power 3 से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो आप इसको सोल्व करोगे 15.06 आएगी। तो आप 15 प्रोवाइड नहीं कर सकते, कम प्रोवाइड नहीं कर सकते, आप ज़्यादा प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। तो आपने 16 बार प्रोवाइड करी, तो आप यहाँ से उठा करके इसकी वैल्यू उठा करके एन की यहाँ रख देना, ठीक है। आपको ये 12 दे रखा है, 5 की वैल्यू आपको दे रखी है, है ना, देखो ये दे रखी है 5 की वैल्यू, ठीक है। यहाँ पर एन की वैल्यू यहाँ से उठाकर आपकी एन की वैल्यू पुट करोगे तो आपकी एरिया ऑफ स्टील आ जाएगा 18.09 सेंटीमीटर स्क्वायर।
इतना आएगा, लेकिन आप सेंटीमीटर में चेंज करोगे तो ये 18.09 आ जाएगा, ठीक है। और फिर आप यहाँ से एरिया की वैल्यू उठा करके आप यहाँ पुट करोगे, गामा है, एफ है, बी एच, आपके पास सब वैल्यूज़ है, तो आपका 12.45 मीटर आंसर आ जाएगा, ठीक है। बस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है और आपको फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे, ठीक है, समझ आ गया होगा। अब लास्ट बात आती है लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट की, longitudinal joints, ठीक है। अब मैंने बताया longitudinal joints का डेफिनेशन पढ़ लो, मैंने समझा दिया कि लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन जो भी जॉइंट प्रोवाइड करते हैं उनको longitudinal joint बोलते हैं। Longitudinal joints are provided longitudinally along the road, road के अलोंग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। टू अकाउंट लेटरल एक्सपेंशन, क्यों प्रोवाइड करते हैं, लेटरल एक्सपेंशन या फिर लेटरल कॉन्ट्रैक्शन होगा उनको मैनेज करता है ये कॉन्ट्रैक्शन longitudinal joint, ठीक है। अब इसके अंदर हम टाई बार प्रोवाइड करते हैं, आपको पता है, तो टाई बार हम क्यों प्रोवाइड करते हैं, ये आपका स्लैब है मान लो, है ना, इसमें हम कौन ये जॉइंट प्रोवाइड कर दिए, तो हम ये टाई बार प्रोवाइड इस तरीके से इसमें टाई बार प्रोवाइड करते हैं हम, ठीक है। मैंने बताया था टाई बार, तो हम टाई बार क्यों प्रोवाइड करते हैं, वो इसलिए प्रोवाइड करते हैं कि मान लो यहाँ पर आपका कट तो लग ही जाएगा, ठीक है, जॉइंट प्रोवाइड कर दिया, तो यहाँ पर आपका मान लो कोई व्हीकल आया, इस साइड व्हीकल आया, तो आपकी ये स्लेब, ये आधी स्लेब आपकी इस साइड स्किड नहीं कर जाए, या फिर आपका इस साइड कोई व्हीकल रहेंगे तो ये आधी स्लेब आपकी इस साइड स्किड नहीं कर जाए, इसलिए हम ये टाई बार्स प्रोवाइड करते हैं। देखो tie bar are use to longitudinal joint to restrain slab, slab को रेस्ट्रेन करने के लिए against lateral skidding, lateral skidding के कारण। अब लेटरल स्किडिंग होगी किसके कारण, डायनामिक इफेक्ट के कारण हो सकती है, या फिर load due to vehicle of movement, जो व्हीकल का मूवमेंट होगा उसके कारण हो सकती है, ठीक है। और या फिर एक्सपेंशन ज़्यादा हो गया तो उसके अंदर, तो जैसे मान लो ये आपकी स्लेब है, ये कट लगा रहा है, आप इस वजह से इतने ज़्यादा एक्सपेंशन हो गया तो ये दोनों टच हो जाएंगे और टच हो के ये इधर खिसक जाएगी और ये इधर खिसक जाएगी, तो ये एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन इनके कारण इसमें लेटरल स्किडिंग से बचने के लिए टाई बार्स प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। अब टाई बार की डिजाइनिंग देख लो किस तरीके से डिजाइन करते हैं टाई बार, ठीक है। डायग्राम तो समझ आ गया होगा आपको, ठीक है। ये इस तरीके से बी, ये आधे की बी विड्थ है, बी इसकी विड्थ है, ठीक है। अब हम 1 मीटर के लिए बात करते हैं पहले, है ना। टाई बार की डिजाइनिंग देखते हैं किस तरीके से प्रोवाइड करते हैं, कितनी प्रोवाइड करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं 1 मीटर के लिए बात करते हैं। तो फ्रिक्शनल वही चीज़ लगानी है जो पहले लगाए थे, frictional force generated 1 metre, 1 metre में फ्रिक्शनल फोर्स जनरेट कितना होगा, फ्रिक्शनल फोर्स वो factor of friction, friction factor multiplied by unit weight multiplied by volume B into 1 के लिए प्रोवाइड करते हैं 1 multiplied by H is equals to. अब इसका रजिस्ट कौन करेगा, ये टाई बार्स रजिस्ट करेगी इसकी। अब टाई बार्स किसकी है, स्टील की बनी हुई है, तो sigma S T dot A S T, इसको आप सोल्व करोगे तो आपके पास ये वैल्यू आएगी। अब इसको भूल जाओ, ये तो समझाने के लिए बता दिया, कोई यूज नहीं है, सीधा आपको फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। फॉर्मूला क्या है, area of steel required per metre slab, tie bar के लिए 1 मीटर स्लेब में आपको कितना एरिया चाहिए, उसका फॉर्मूला ये है, area of steel is equals to F dot gamma dot B dot H divided by sigma S T. ये किसके लिए है, 1 मीटर में, 1 मीटर लेंथ में आपको कितने टाई बार्स का एरिया, कितना स्टील, मतलब कितना एरिया चाहिए आपको स्टील का, ठीक है। अब आपके पास एरिया आ गया, ठीक है।
तो उसके बाद आपको सेकंड स्टेप क्या करना है कि कुछ डाया मान लेनी है आपको, फाई। फाई क्या है, dia of the steel, steel bar की डाया है। और IRC क्या बोलता है आपको कि आपकी फाई है ना, फाई वो should not greater than 20 mm, 20 mm से आपकी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो आप फाई जितनी भी अज्यूम करो वो 20 mm से आप कम ही अज्यूम करना, ठीक है, 20 mm से कम अज्यूम करनी, क्योंकि IRC क्या बोलता है कि टाई बार्स के लिए आप 20 mm से ज़्यादा फाई आप अज्यूम नहीं कर सकते डाया उसकी, ठीक है। तो आपके पास एरिया तो आ गया, अब एरिया को डिस्ट्रीब्यूट किस तरीके से करोगे, कितनी बार चाहिए आपको एरिया का है। तो आप मान लो आपके पास स्लैब है, आप एक जगह ही पूरे एरिया को डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे तो ये गलत है। आपको इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा, बिल्कुल अलग अलग स्पेसिंग पे। तो दूसरी स्टेप क्या आती है आपके कि आपको कितने इस एरिया को कितने नंबर ऑफ बार्स में डिवाइड करें। तो नंबर ऑफ बार्स में डिवाइड करने का फॉर्मूला क्या है कि total area divided by the एक बार का एरिया, ठीक है, एक बार का एरिया कितना है, तो AST divided pi by 4 into phi का स्क्वायर। तो आपकी एन क्या क्या आ गई, नंबर ऑफ बार्स आ गई, ठीक है। अब उन नंबर ऑफ बार्स के अंदर स्पेसिंग कितनी कितनी होनी चाहिए, ठीक है, एक बार और दूसरी बार के बीच में कितनी स्पेसिंग होनी चाहिए, वो कैसे प्रोवाइड करोगे, 1000 मतलब 1 मीटर के लिए बात कर रहे हैं हम अभी, ये डेरिवेशन किसके लिए कर रहे हैं, 1 मीटर के लिए। तो 1 मीटर में कितने mm होते हैं, 1000 डिवाइडेड बाई एन क्या है, नंबर ऑफ बार्स। तो इससे क्या आ जाएगी, आपकी स्पेसिंग आ जाएगी। देखो IRC क्या बोल रहा है कि आपका फाइव 20 mm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और spacing between tie bars should not greater than 75 centimetre. ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है, याद रखना ये पॉइंट ऑब्जेक्टिव में सीधे पूछ लेते हैं। Phi should not greater than 20 mm और spacing should not greater than 75 centimetre, ठीक है। और अगली बात आती है कि लेंथ कितनी होनी चाहिए। तो लेंथ किस पर आपकी ये स्लैब है, यहाँ पर आपका जॉइंट प्रोवाइड है, तो ये टाई बार्स की लेंथ कितनी होनी चाहिए। तो ये लेंथ किस पर डिपेंड करती है कि आपकी bonding between steel and the concrete, आपकी स्टील और कंक्रीट में बॉन्डिंग कितनी अच्छी है उस पर डिपेंड करती है। अगर आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी है तो थोड़ी थोड़ी लेंथ में ही काम चल जाएगा, आपकी बॉन्डिंग बहुत ही कम है मतलब, तो आपको ये लेंथ बहुत ज़्यादा ज़्यादा प्रोवाइड करनी पड़ेगी। तो ये क्या है, bonding between steel and concrete पर डिपेंड करता है, ओके। इसलिए bond force at the steel per metre slab is equals to tensile force in steel per metre slab. अब ये कैसे आया ये मैं आपको RCC में डिटेल से समझाऊंगा, इसलिए आप इस पर ध्यान मत दो, आप सीधा फॉर्मूला याद रखो। फॉर्मूला क्या है, length of the tie bar is equals to phi multiplied by sigma ST divided by 2 gamma BD। यहाँ पर गामा BD क्या है, बॉन्ड स्ट्रेस है, ठीक है। ये स्टील जो क्या है, जब RCC बताऊंगा तो RCC पढ़ाऊंगा तो RCC में डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है। ये कैसे आया कोई इंपॉर्टेंट भी नहीं है यहाँ पर, तो RCC में इंपॉर्टेंट था, RCC में डिटेल समझा दूंगा, अभी समझ भी नहीं आएगा, ठीक है। सीधा फॉर्मूला याद रखो आप, phi dot sigma ST upon 2 BD। Sigma BD क्या है यहाँ पर, वो सॉरी टाउ BD क्या है, बॉन्ड स्ट्रेस है, और LT क्या है, लेंथ ऑफ टाई बार है, ठीक है। इसके ऊपर एक क्वेश्चन कर लेते हैं, इससे क्लियर हो जाएगा एक्चुअल में क्या बात हो रही है। देखो ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन बोला cement concrete pavement has a thickness of अच्छा, cement concrete pavement has a thickness of 24 centimetre and has 2 lane of width. 24 centimetre क्या है यहाँ पर, ये आपकी एच है, ठीक है, थिकनेस एच, ये सेंटीमीटर इसको मीटर में चेंज कर लेना, 0.24 मीटर हो जाएगी, ठीक है। Has 2 lane of width 7.2 metre, ये दो लेन की विड्थ दे रखी है 7.2 मीटर, तो एक लेन की कितनी हो जाएगी 7.2 divided by 2 is equals to 3.6 metre हो जाएगी एक के लिए थिकनेस, ठीक है। With a longitudinal joint in between, ठीक है, उसके अंदर लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट्स के बीच बात कर रहे हैं, ठीक है। Design the dimension and spacing, dimension आपको क्या करनी है, डायमेंशन डिजाइन करनी है और स्पेसिंग। डायमेंशन मतलब फाई कितना है, एल कितना है बार्स का, ठीक है, एंड स्पेसिंग कितनी है उसके अंदर of the bar by using following data. Following data ये जो डाटा दे रखा है आपको, ठीक है, सिग्मा एच दे रखा है 14,000 kg per centimetre square, so 1400 kg per centimetre square, and gamma दे रखा है आपका 2400 kg per metre cube. Coefficient of friction क्या दे रखा है आपको 1.5, and bond stress tau BD क्या दे रखा है आपको, देखो ये 24.6 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। वैल्यूज ये दे रखी है आपको, इसको सॉल्यूशन करोगे आप। सबसे पहले मैंने बताया था आप एरिया ऑफ the steel निकाल दो, एरिया ऑफ स्टील का फॉर्मूला होता है F gamma B H upon sigma S T. इसमें वैल्यूज पुट करोगे, सब वैल्यू आपको दे रखी है, वैल्यू पुट करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा 222 mm स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में मैंने क्या बोला था आपको अज्यूम करना है फाई अज्यूम कर लेना, तो फाई आप 20 mm से कम कितने भी अज्यूम कर सकते हो, मैंने 10 mm अज्यूम कर रखा है, आप 15 mm भी अज्यूम कर सकते हो, 18 mm भी अज्यूम कर सकते हो, लेकिन 10 किस लिए अज्यूम किया हमने कि कैलकुलेशन ईजी हो जाएगी, ठीक है, 10 mm से, इसलिए 10 mm अज्यूम कर लिया। इसके बाद में आप नंबर ऑफ बार्स निकालोगे, तो नंबर ऑफ बार कैसे निकालोगे कि total area of the steel divided by the area of one bar, ठीक है, वन बार का एरिया, तो एरिया टोटल का कितना है 222 divided by pi by 4 into 10 का स्क्वायर। इसको सोल्व करोगे तो 2.82 आ गया, ठीक है। ये डायमेंशन लेस आएगा 2.82 आ गया, तो 2 तो आप प्रोवाइड नहीं कर सकते, ज़्यादा प्रोवाइड करोगे तो तीन बार आपने प्रोवाइड कर ली, ठीक है। तो 3 बार प्रोवाइड करनी है आपको, और कितने mm में, 1 मीटर में प्रोवाइड करनी है। तो ये फॉर्मूला भी मैंने बताया था स्पेसिंग निकालने का, 1000 बट्टा एन, एन क्या है आपका 3 है, तो सोल्व करोगे तो 333.33 mm आएगा, सेंटीमीटर में चेंज करोगे तो 33.33 सेंटीमीटर आ गया, और ये 75 सेंटीमीटर से कम है, ठीक है, should not greater than, इससे बड़ा नहीं है, तो इसका मतलब आपकी ये चीज़ सेफ है, सही है। उसके बाद में बात आती है length of tie bar. Tie bar के लेंथ के लिए फॉर्मूला बता दिया मैंने, phi dot sigma S T upon 2 BD। Phi आपके पास 10 है, अज्यूम किया था आपने, 1400 आपका सिग्मा एस टी है डिवाइडेड बाई 2 और BD question में देखा 24.6, तो इसको सोल्व करोगे तो आपके पास आ जाएगा 28.49 सेंटीमीटर, ठीक है, सिंपल है आपका ये कंप्लीट होता है। यहीं आगे स्टार्ट करेंगे highway material chapter number 5, अगले लेक्चर में स्टार्ट करेंगे। Thank you.